तो गाइस कैसे हैं आप लोग। आज मैं jujutsu Kaisen की कुछ फनी मूवीज की ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं।
बिना पूछे मेरे अंदर झांक रहे हो, गलत बात है, बेवकूफ।
गजब बेइज्जती है।
अच्छा तो यहाँ नीचे आओ, फिर झांकने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अरे यार तुम इतने गुस्से में क्यों हो?
तो और क्या करूं, खुश रहूं?
तुम्हारा हाथ ठीक किया, कम से कम शुक्रिया तो कहो।
Thanks. और उसके ठीक बाद तुमने मेरे सीने से दिल निकाल लिया। यकीन नहीं हो रहा कि मरने के बाद भी मैं तुम्हारे साथ ही अटका हुआ हूं। तुम नहीं बचोगे।
तो ये मुझे मार नहीं रहा था।
देखा, उल्लू बनाया। लगा।
मरना तेरे को डर नहीं लगता?
तो अब तुम मुझे सिखाने आए हो? वैसे ये जगह नर्क नहीं है, ये मेरे मन में बुना हुआ एक जाल है। इसका मतलब यह है कि हम दोनों मरे नहीं हैं।
घमंडी कमीने, बड़े हीरो बन रहे हो, लेकिन मुझे भी पता है तुम मरना नहीं चाहते हो।
देखो मेरी दो शर्तें हैं। पहली शर्त, जब भी मैं कहूँ मेरी बारी तो 1 मिनट के लिए अपनी बॉडी मेरे हवाले कर देना। दूसरी, ये 1 मिनट वाली बात हमेशा के लिए भूल जाना।
मैं कभी खुद को तुम्हारे हवाले नहीं करूंगा।
चलो वादा करता हूं मैं उस 1 मिनट में ना किसी को पीटूंगा और ना किसी को जान से मारूंगा। मैं खुद तुम्हें मुझे इस्तेमाल करने देता था, पर तुम हमेशा उस जादूगर की बात मानते रहे।
चलो ठीक है, अब हटो, मुझे तुम्हारी ये शर्तें मंजूर हैं, लेकिन मैं वापस जिंदा जरूर होऊंगा।
अब आए ना लाइन पे।
मुझे फिर से जिंदा करो।
चलो आपस में लड़ते हैं, अगर तुम जीते तो मैं बिना किसी शर्त के तुम्हारी बात मान जाऊंगा।
ठीक है, मैं तुम्हें ऐसा दूंगा।
1 hour later.
तुम्हें पता ही होगा कि मैं कितना बदनाम इंसान हूं। अच्छे से पता है। देखो, टीचर बनना मुझे पसंद नहीं है, फिर भी मैंने जुजुत्सु टेक में पढ़ाने का फैसला किया। पूछो क्यों? यूजी के इस मामले में तुम देख ही चुके हो कि जुजुत्सु की दुनिया में सबसे ऊपर कैसे लोग हैं। सभी ऊंची रैंक वालों को खत्म करना आसान होता है, लेकिन उसके बाद दूसरे लोग उनकी जगह आ जाते हैं और कोई बदलाव नहीं आता। और यही वजह है कि मैंने टीचर बनने का फैसला किया।
अच्छा।
और इसलिए मैं कभी कभी अपने मिशन अपने स्टूडेंट्स को भी दे देता हूं ताकि वो लड़ना सीखें।
सबको पता है बहुत बड़े कामचोर है।
मैं काम शुरू कर रही हूँ, तो क्या तुम लोग यहीं बैठे रहोगे?
वो मैं तो पूरा नंगा हूँ।
मुझे पूछने में शर्म आ रही है, लेकिन आप कौन?
यूजी, welcome back.
A few moments later.
Shoko, क्या तुम प्लीज रिकॉर्ड्स में यूजी को मरा हुआ ही दिखा सकती हो? मैं उसे एक्सचेंज इवेंट में सबके सामने लाऊंगा।
देखना सब लोग कितना हैरान हो जाएंगे।
फिर चाहे जो हो जाए।
सातोरू Gojo, हम सब मिलकर हमला करें तो शायद उसे मार पाए।
नहीं, या तो वो बचकर भाग जाएगा या फिर तुम सबको एक साथ खत्म कर देगा। बेहतर होगा तुम लोग अपनी ताकत उसे मारने के बजाय उसे कैद करने में लगाओ।
क्या शापित चीज? कहीं वो मनहूस चीज तुम्हारे पास तो नहीं?
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
एक्सक्यूज मी सर, क्या आपने सोच लिया वो क्या ऑर्डर?
गेटो, ये बताओ मुझमें सुकुना की कितनी उंगलियों की ताकत होगी?
कम से कम 8 या 9 उंगलियों की ताकत होगी।
अच्छा। वाह क्या सीन है।
आपसे एक बात पूछूं? आपसे पूछना ही बेकार है।
क्या कहा?
जोर लगा के।
आखिर ये दोनों कर क्या रहे हैं?
कोई तरीका है भीख मांगने का?
मानना पड़ेगा, मारपीट करने में तो तुम बाकी लोगों से काफी बेहतर हो यूजी।
हाँ, मुझे लगता है कि मुझे सिखाने के लिए आप ही सबसे बेस्ट है, बस इसीलिए खुश हूँ। मुझे अपनी तरह ताकतवर बनाइए।
तो तुम मान गए मैं ताकतवर हूँ।
औकात में रहो।
सर जी, आपने खुद ही कहा था कि आप सबसे ज्यादा ताकतवर हैं।
अब ठीक है, अब जरा वहां पर रखे उन ड्रिंक कैंस की तरफ देखो। देखो, शापित शक्ति बिजली जैसी है और शापित तकनीक बिजली के सामानों जैसी। बिजली का सीधा इस्तेमाल तो नहीं कर सकते ना, करंट लग जाता है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
आपका मतलब मैं एक बहुत अच्छी और बेहतरीन शापित तकनीक सीखने वाला हूँ?
नहीं, तुम शापित तकनीक का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तुम ठीक तो हो ना?
बिल्कुल नहीं। मुझे लगा था मैं बिजली गिराऊंगा, आग जलाऊंगा या अपनी शक्ति से धमाके करूंगा।
जैसा कि मैंने पहले कहा था, तुम मारपीट करने में एकदम माहिर हो।
हाँ, उसमें तो मैं शक्ति इस्तेमाल कर सकता हूँ।
मुझे यहाँ पर मारो, लेकिन तुम ये नहीं कर पाओगे।
चोट लगे तो दोष मत देना।
इस बार में जरा सी भी शापित शक्ति नहीं थी और मैं सबसे ज्यादा थकाने वाला तरीका अपनाऊंगा, फिल्में देखना।
बल्कि तुम वो फिल्में इसके साथ देखोगे।
इस प्यारे और अजीब से गुड्डे का क्या चक्कर है? मुझे समझ नहीं आ रहा आप करना क्या चाहते हैं।
अरे रुको जरा, सब्र करो, सब समझ जाओगे।
रुको जरा, सब्र करो।
तो बताओ कौन सी फिल्म देखोगे? सबसे पहले ये वाली ही देख लो। इसमें हीरोइन कमीनी होती है और वो हीरो के भाई के साथ भाग जाती है।
आपने तो पूरी कहानी बता दी।
अरे कहना क्या चाहते हो?
शापित औजार इस्तेमाल करना।
मैं मानता हूं कि आमने सामने की लड़ाई में हथियार काफी काम आते हैं। वैसे जेनिन, मुझे बताइए, आप अक्सर अपने पास दो से ज्यादा हथियार रखती है ना?
वो हथियार पांडा संभालता है।
मुझे ये पूछना ही नहीं चाहिए था। Tuna tuna.
क्या? क्या बोला तूने? नहीं, पहले क्या बोला? चल।
शायद मैं ये कर सकता हूँ।
मैं बचपन में जहाँ रहती थी वहाँ कचरे की दो तरह की थैलियाँ होती थी, वाली प्लास्टिक के लिए और नीली वाली नेशनल कचरे के लिए।
वाह क्या सीन है।
मुझे तुम पर पूरा यकीन है।
चलो मुझे जरूरी काम से बाहर जाना है, तुम यहीं ट्रेनिंग में लगे रहना। अरे हाँ, जब तुम मरे हुए थे तब क्या तुमने सुकुना से बात की थी? जब उसने तुम्हें ठीक किया था तब क्या उसने तुम्हारे साथ कोई शर्त या सौदा किया था?
लेकिन मुझे कुछ याद नहीं आ रहा।
अच्छा
ठीक है, अब तुम जाओ। अब आ जाओ। तो बताओ कौन हो तुम?
हम कुत्तों से बात नहीं करते। पता नहीं था कि इसे मारना इतना आसान होगा।
हाँ आसान तो है, पर तुम्हें बेवकूफ बनाना।
ऐसी की तैसी।
अभी जितना ताकतवर सुकुना है ये उससे भी ज्यादा है। ऐसी शक्तियां रोज रोज सामने आने लगेंगी तो वो स्पेशल कैसे रहेंगी?
क्यों, तुम्हें डर लग रहा है क्या?
मुझे तो मजा आ रहा है।
अच्छा, तो तुम्हें मजा आ रहा है।
बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे।
इसने ऐसी जगह चुनी जहाँ बेकसूर लोग नहीं हैं। अरे खतरे और मजे में फर्क तो तुम नहीं जानते, इसीलिए तो तुम मुझसे लड़ने आ गए।
काम तमाम हो गया। इंसान हमसे ताकतवर होते हैं, ये सिर्फ कमजोरों की गलतफहमी है, बल्कि ये तो कीड़े मकोड़ों से भी गए गुजरे हैं।
तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं।
मैंने कहा था ना, तुम्हें बेवकूफ बनाना आसान है, तुम समझते ही नहीं हो।
नामुमकिन, ये आखिरी वार अलग था। मैंने तुम्हें खुद पकड़ा और मार डाला था।
अच्छा
रुको, अभी समझाता हूँ। अपना हाथ यहाँ लाओ। अरे लाओ ना।
मैं इसे छू नहीं पा रहा, पास आते ही रुक जाता हूँ।
हम दोनों अगर चाहें तो इस तरह हाथ भी मिला सकते हैं। अरे बाबू शर्माओ मत, ऐसे करोगे तो मुझे भी शर्म आएगी। ये खेल बाकी है।
अब आए ना लाइन पे।
Convergence, divergence.
कोई बात नहीं, अब मैं इसे अपने शापित छलावे में ले जाऊंगा।
No, God, please, no, no!
Sorry तुम्हें इंतजार करवाया। ये यूजी है और ये हमें यहाँ देखने आया है।
Gojo सर, इसके सर पर वोल्केनो है।
वाह, ये तो कुछ ज्यादा ही जल्दी सीख गया। हम कहीं जा रहे हैं तो चलो।
हाँ?
एक एक्स्ट्रा क्लास है।
1 hour later.
ये क्या, हम डूब क्यों नहीं रहे?
कुछ ऐसा करना होगा कि सातोरू Gojo लड़ने लायक ना रहे।
मैं यूजी को मार नहीं सकता, इसकी हमें जरूरत है।
अच्छा,
ये बच्चा तुम्हारी ढाल है क्या?
मेरी ढाल? <laughs> क्या बात कर रहे हो?
एक बच्चे को लाकर तुम अपनी मुश्किलें बढ़ा रहे हो।
और वैसे भी तुम कमजोर जो हो। <laughs>
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
मैं तुम्हें कच्चा चबा जाऊंगा, फिर देखते हैं कौन बड़ा तीस मार खान है।
तुम्हें कुछ नहीं होगा, बस तुम मेरे साथ रहना।
देखो कैसे बत्तीसी दिखा रहा है ससुरा।
पहाड़ के अंदर शोलों का समंदर।
ये सब
भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? भाई यहाँ पे क्या हो रहा है?
हम शापित शक्ति के इस्तेमाल से एक छलावा बनाते हैं जिसमें चीजें शापित तकनीक से बनी होती हैं। ऐसी छलावे की दुनिया बनाने में बहुत ज्यादा ऊर्जा का इस्तेमाल होता है।
ये क्या?
इस बात की गारंटी होती है कि इस दुनिया में मौजूद शापित तकनीकें दुश्मन पर वार करेंगी।
गारंटी होती है?
हाँ होती है।
चल झूठा।
मैं अपनी इस दुनिया की शक्ति बढ़ाकर तुम्हारे अनंत कवच को खत्म कर सकता हूँ।
बुरा लगता है भाई।
मैं तो बस इसे आजमाने आया था। अगर मैं इसे नहीं मार पाया तो भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। शापित शक्तियों को इंसानों की जगह लेनी है, लेकिन ये इतने ताकतवर कैसे हैं?
अब मैं क्या करूं?
तो यहाँ क्या चल रहा है?
सातोरू Gojo सर, आप यहाँ पर?
जी हाँ, वैसे मैं यहाँ आने वाला नहीं था, लेकिन तुम्हारी हालत इतनी खराब है कि सेकेंड ईयर वालों को दिखाना ही होगा। तो फिर क्या वो तुम्हें मिली?
सॉरी, मैंने उसे खा लिया।
अरे कहना क्या चाहते हो?
तुम्हें कोई गड़बड़ महसूस हो रही है?
अभी तक तो नहीं।
सुकुना को बाहर ला सकते हो? ठीक है, तो 10 सेकंड के लिए लाओ जरा, और 10 सेकंड पूरे होते ही तुम वापस आ जाना।
लेकिन
ओवर एक्टिंग करता साला, ओवर एक्टिंग की औलाद।
अरे फिक्र मत करो, यहाँ सबसे ताकतवर मैं हूँ।
चलो भाई।
पूछी करो जरा, ये पकड़ना।
ये क्या है?
ये मिठाई है।
यहाँ पर लोगों की जान जा रही थी और ये आदमी मिठाइयाँ खरीद रहा था।
शाबाश बेटा।
संभल कर।
और ये मिठाई सिर्फ यहीं मिलती है।
तो क्या करें भैया?
गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल।
मेरा स्टूडेंट देख रहा है तो मुझे थोड़ा दम भी दिखाना होगा। हा?
ये तो बहुत ज्यादा तेज है।
अच्छा,
अब आया ना लाइन पे।
इनकी ऐसी की तैसी, जमाना चाहे जो भी हो, ये जुजुत्सु के जादूगर नाक में दम करते हैं, लेकिन मेरे सामने कोई नहीं टिक सकता।
समय समाप्ति की घोषणा।
अरे नहीं, आखिर ये लड़का यूजी इतादोरी किस मिट्टी का बना हुआ है?
यकीन नहीं होता, तुमने सच में उस पर काबू पा लिया।
लेकिन वो बहुत परेशान करता है।
अरे चलिए कोई नहीं, गेम खेलते हैं।
भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? भाई यहाँ पे क्या हो रहा है?
The next day.
तो तुमने फैसला किया तुम्हें क्या करना है?
ऐसे शापों की वजह से अक्सर लोगों को चोट पहुंचती है क्या?
किसी शापित आत्मा के हमले से कोई सीधे सीधे मर जाए तो ये सही रहता है। अगर तुम्हें सुकुना से मुकाबला करना है तो ऐसे कई खतरनाक नजारे देखने पड़ेंगे। तो तुम सोच लो आखिर तुम्हें क्या करना है।
अगर सुकुना के सारे हिस्से खत्म हो गए तो क्या लोग उन तकलीफों से बचेंगे जो इन शापों की वजह से हो रही है? आपके पास वो उंगली अभी भी है?
सुकुना की 10% शक्ति, देखते हैं क्या होता है।
देखो कैसे बत्ती सी दिखा रहा है ससुरा।
तो इसका मतलब मैं ये समझूं कि तुमने पक्का इरादा कर लिया है?
बिल्कुल नहीं, मैं अभी भी सोच रहा हूँ मुझे मारना जरूरी क्यों है।
A few moments later.
मैं सुकुना की हर उंगली निगल लूंगा, फिर जो होगा देखा जाएगा। मैंने फैसला कर लिया है।
अरे
क्या बात है, तुम जैसे लोग मुझे बहुत पसंद हैं। लगता है बहुत मजा आने वाला है।
मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे।
क्या हम कहीं जा रहे हैं?
टोक्यो।
फुशिगुरो, मस्त लग रहे हो।
इस हालत में मैं मस्त लग रहा हूँ?
हाँ, और एक बात, तुम फर्स्ट ईयर के तीसरे स्टूडेंट हो गए।
सिर्फ 3?
अगर कोई गड़बड़ की तो वो तुम्हें एडमिशन नहीं देंगे, तो संभाल लेना।
फिर क्या होगा? वो मुझे तुरंत मार देंगे।
सबके ओहदे उनकी ताकत से तय होने चाहिए।
चुप! हिम्मत कर।
तुमने मुझे एक बार हराया है, इसलिए इसके शरीर पर कब्जा करते ही सबसे पहले तुम्हें मारूंगा।
तू क्या है? तू क्या औकात क्या तेरा?
लोग मानते हैं कि र्योमेन सुकुना एक खतरनाक देवता है और उसके 4 हाथ और 2 सर थे।
ज्यादा ताकतवर कौन है, आप या वो?
सुकुना को उसकी सारी ताकत मिल गई तो उससे लड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा।
तो आप हार जाओगे?
हो ही नहीं सकता।
तुम लेट हो गए सातोरू।
हाँ?
पूरे 8 मिनट लेट।
देखिए, अगर आप डांट नहीं सकते तो कोई बात नहीं, जाने दीजिए। और आप वैसे भी 8 मिनट से गुड्डे ही तो बना रहे हैं।
गजब बेइज्जती है। कुछ भी।
क्या यही है वो लड़का?
यूजी इतादोरी, मुझे सनी लियोनी जैसी लड़कियां पसंद हैं।
अश्लील है ये लोंडा।
तुम यहाँ पर क्यों आए हो?
इंटरव्यू देने।
जुजुत्सु टेक में ही क्यों?
जुजुत्सु सीखने के लिए।
मेरा वो मतलब नहीं था।
अबे साले।
अरे कहना क्या चाहते हो?
वो ये कमरा कितना बड़ा है।
अभी सारे सेकंड और थर्ड ईयर वाले लोग बाहर हैं, उनसे जल्द ही तुम्हारी मुलाकात हो जाएगी। मेरे ख्याल से इस तरह हम दोनों का काम हो जाएगा।
तुम यहाँ रहोगे?
फुशिगुरो।
चुप।
ये कमरा कितना साफ है।
मैंने कहा ना, इसे मैं ज्यादा देर तक नहीं सह सकता।